आपका स्वागत है आज की जो कहानी है दोस्तों वो मतलब कहते समय में बहुत बादर सोच रहा था कि मैं आपको कहू कि ना कहू लेकिन मतलब यही समझता हूँ दोस्तों कि ऐसी जो बाते है जिन्होंने किसे अपने को खोये थोड़ा सा उनको इससे बहुत ज़्यादा समझ आ सकता है कि कही ना कई हमारे जो अपने है उनको हमारी कितनी फिकर होती है इस दुनिया से जाने के बाद भी इसके लिए मैं आपके समने यह बात रख रहूँ एक माताजी से हमेशा मतलब मेरी बिच बिच में बात होती है तो वो मतलब उन्होंने अपने बेटी को खोया है मतलब 100 कदम आप समझो 100 कदम के दूरी पर उनका बातरूम है तो इसलिए वो यह कहती है कि कही ना कई थोड़ा सा दूर जाना पड़ता है रात को वगरा बैटरी वगरा लेकर और उसका जो एरिया है दोस्तों थोड़ा सा जंगल जैसा है तो कोई जानवर वगरा मतलब स भी वैसे या फीर और भी जो मतलब जमिन के मतलब gegen कभी कभी कुछ किरी ट base होता है काटने का डर होता है तो है कि इसतर की से इतना प्रवाइब दोस्तों जो माता जी है उसके जो भाई है उनको थोड़ा सा डर लगने लगा वो थोड़ा सा उनसे दुर रहते थे तो उन्होंने ये कहा कि हम तुम तुमारे घर में ही एटेच ऐसे कुछ बातरूम बनाते हैं क्योंकि मज़े सच में डर लगता है तुम रात को वहाँ पर जाती हो और जबसे इनकी मतलब बहुत दिन वो उसके भाई के पास रही थी लेकिन बाद में वो अपने घर पे आ गई थी और बाद में उसको कही पर भी जाने की इच्छा नहीं थी इसलिए उसके भाई ने कहा कि तुम मतलब एटेच हम बना देते हैं और उसके कहती है कि कही ना कही उसकी जो मतलब बेटी थी उसको भी अपनी माह की बहुत ज़्यादा फिकर लग रही थी कि वो रात को ऐसे वहाँ पर जाकर कुछ गिरना जाए, कुछ ऐसा मतलब बुरा ना हो जाए उसके साथ इसलिए कही ना कही लग रही थी बहुत लोग यही कहेंगे कि यह इतनी चोटी सी बात है लेकिन दोस्तों हम अपने लोगों के लिए इतने मतलब चोटी चोटी बात को ले फिकर मंद होते है जैसे हम अपने बच्चे को भार जाते समय कहेंगे कि अच्छे से क्रॉस करना हम उसको फोन करेंगे कि तुम पहुचे क्या बेटा वगरा तो वैसे ही दोस्तो हमारे जो करीबी लोग है उनको भी छोटी-छोटी बातों में ही मैं आपको सच बोलू ना तो एक बड़ा मतलब बड़ी चीजों में हमारे हमें मतलब पैर नहीं दीख सकता है मुझे लगता है छोटी-छोटी चीजों में तुमने खाना खाया क्या रास्ते से जाते समय संबल कर जाना अगर धूप होगी तो मतलब कुछाता ले कर जाना तो इस तरीके से हम अपने बच्चों को या फिर करीबी लोगों को जैसे हम पुछते है पैर से तो इसे ही चीजों में दोस्तों सचा पैर दिख जाता है नहीं तो एक मतलब स्वारती पैर तो इस तरीके से नहीं दिखाई देगा इसलिए जितना हो सके दोस्तों मैं आपको यही कहना चाहता हूँ कि अगर आपने किसी अपने को खोया है तो इसे समय में आप मतलब उनके लिए जादा दुखी मत होना क्योंकि वो लोग उनकी जीवन में आगे बढ़ रहे होंगे वहाँ पे उनके आत्मा जो है वो आगे आगे बढ़ रही होगे उसका सफर बहुत अच्छे से शुरू होगा वहाँ पर उसकी शिक्षा चालू होगे वो आत्मा लोग में बहुत अच्छे से आगे बढ़ रहे होंगे लेकिन हम अगर उनके लिए यहाँ पर बहुत ज़्यादा दुखी रहे तो वो अच्छे से मतलब हाँ पर मतलब थोड़े से दुख में मतलब रहे रहते है उनका हमारे वज़े से सफर आगे नहीं बढ़ेगा इससे नहीं होता लेकिन हमारे वज़े से वो कहिना कई दुख में रहते है कि कहिना की हमारे जो अपने है वो बहुत ज़्यादा दुखी है हमारे लिए इसलिए हम मतलब कम से कम उनके खुशी के लिए हम तोड़ा से जीवन में आगे बढ़े मैं आपको फिर से कहता हूँ अपने खानपान पर अपने हेल्थ पर तोड़ा सा खयाल रखना रहने दो अभी मुझे जीने के ही इच्छानी ऐसे मत सोचना जब हमारा समय आजाएगा वो हमेशे हमारे साथ होंगे लेकिन फिलाल दोस्तों हमें अपने जीवन में कहिना के आगे बढ़ना होगा और ऐसी सारी चीज़े जिससे उनका हमारे अपनों को खुशिया लाइए यसे आप अपना अच्छे से खाना पिना मतलब अपना करेंगे तो ऐसी समय में उनको बहुत ज़्यादा खुशी मिलेगी आप थोड़ा सा अपने अच्छे से खायल रखेंगे अपने काम पे थोड़ा सा फोकस करेंगे थोड़ा सा मतलब ऐसे मन भैल जाए या फिर ग्यान मिले ऐसे कुछ किताबे पड़े या फिर कुछ ऐसा शो देखे तो इन सारी चीजों से थोड़ा सा आपको एक शांती मिलेगी तो उनको जा बहुत ज़ादा उससे खुशी मिलेगी दोस्तों इसलिए जितना हो सके आप उनके लिए दुखी मत रहना वो माता जी मुझे वही कह रहे थे कि आजकल मुझे बहुत ज़ादा मतलब चीजों में कुछ ऐसी चीज़े पता चलती है कि कहिना कि या रे ये तो मेरी बेटी मुझे कहना चारी होगी तो इस तरीके से आजकल उसके साथ चीज़े हो रही है और हाली में वो कहिए रही थी कि मैं मतलब ध्यान भी मैंने चालू किया है। उससे और भी चिज़े मुझे पता चल रही है। तो अगर आपने भी किसे अपने को क्या है और उनके लिए अगर दुखी है, तो ऐसे वक्त में तुदधास आप ध्यान भी करने की कोशिश कर सकते है। इन सार प्रदाबेंद असाथ अधर्य दोस्तों अपने अगले विडियो में मिलते हैं आप अपने परिवार कखयाल रखना आपका बहुत बहुत धन्यवाद अगर आपको पास्टर लाइफ रिग्रेशन या फिर हमारे अपनों के लिए आटोमेटिक राइटिंग करनी है तो आप इस वाटसप नमबर पर मैसेज कर सकते हैं हम आपको किसी अच्छे तेरपिस्ट के बारे में जरूर बताएंगे आपका बहुत बहुत धन्यवाद